Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. Guys आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Most Repeated Topics को लेकर के, जो कि अभी दिसंबर 2023 में रिपीट हुए हैं, क्योंकि अभी 6 तारीख 7 को और 8 को तीन एग्जाम हुए हैं, अभी तीन दिन एग्जाम चले हैं। इन तीन दिन एग्जाम में डबल शिफ्ट में एग्जाम हुआ है, मॉर्निंग में और इवनिंग में भी। तो इन तीनों शिफ्टों में, I mean in तीनों डेज में कौन कौन से टॉपिक हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, because अभी एग्जाम होने बाकी है, फर्स्ट फेज कंप्लीट हो चुका है, सेकंड फेज अभी होना बाकी है। तो सेकंड फेज के जो एग्जाम है 11, 12, 13 और 14, ये चार दिन चलेंगे। और जिनके एग्जाम अभी होने बाकी हैं, आप सभी के लिए एक एडवांटेज है कि आप इन चीज़ों को समझे कि कौन कौन से टॉपिक जो है बार बार रिपीट हो रहे हैं। उन टॉपिक्स को अगर आप अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे तो आपकी काफ़ी सही चांस है कि आप अच्छा स्कोर कर जाओगे एज कंपेयर विद जिनका फेज वन में एग्जाम हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक देखें और मैं इस पीडीएफ को शेयर कर दूंगा, अपने टेलीग्राम चैनल में भी दे दूंगा, ताकि वहां पर डायरेक्टली आप, मैं बताऊंगा क्या क्या यूज है इस पीडीएफ का आपके लिए। ये जो पीडीएफ है क्या एडवांटेज वाली है। देखो ये जो पीडीएफ है इसमें मैंने क्लास का रेफरेंस दिया हुआ है, जो टॉपिक है बार बार रिपीट होने है उस टॉपिक को मैंने क्लास का रेफरेंस और उसका लिंक भी दिया हुआ है। आपको क्या करना है, इस पीडीएफ को ओपन करके डायरेक्टली इस लिंक पे क्लिक करेंगे, डायरेक्टली ये वाली क्लास ओपन हो जाएगी और आप इस, इस टॉपिक को प्रिपेयर कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने इस पीडीएफ में काम किया हुआ है। आपको मैं पीडीएफ जो है प्रोवाइड कर दूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में। अदरवाइज आप टेलीग्राम पर सर्च करना UGC NET MENTOR, जिस नाम से चैनल है ना उसी नाम से आप सर्च करेंगे तो टेलीग्राम पे ग्रुप आ जाएगा। ओके, तो गाइस देखो क्लासिकल स्क्वायर ऑफ अपोजिशन अभी तक छः सात आठ तीन दिन एग्जाम चले हैं और इन तीनों दिन में morning evening morning evening morning evening, सिर्फ और सिर्फ एक शिफ्ट में ऐसा हुआ है कि क्लासिकल स्क्वायर ऑफ अपोजिशन से क्वेश्चन ना बना हो। अदरवाइज सभी शिफ्ट में क्लासिकल स्क्वायर ऑफ अपोजिशन पे क्वेश्चन बन रहे हैं, किसी में एक, किसी में दो, किसी में तीन तीन क्वेश्चन तक बन रहे हैं इस टॉपिक के ऊपर। तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कर लो। जिनके एग्जाम होने बाकी हैं अभी, आप सभी के लिए डेफिनेटली एक एडवांटेज वाली बात है कि आप इस टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कर लें। इस टॉपिक को देखने के लिए मैंने लिंक दिया हुआ है, आप इस पीडीएफ को ओपन करके इस लिंक के थ्रू देख सकते हो इस क्लास को। इसके अलावा सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट पे, कंपाउंड स्पेशली कंपाउंड इंटरेस्ट पे बार बार क्वेश्चन बढ़ रहे हैं, तो इस टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कर लो। और कल संडे है, कल मैं ट्राई करूंगा एक तो कंपाउंड इंटरेस्ट और एक ट्रेन, ट्रेन वाले क्वेश्चन भी बार बार बन रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो ट्रेन स्पीड से रिलेटेड जो है बार बार क्वेश्चन बन रहे हैं, कंपाउंड इंटरेस्ट और ट्रेन स्पीड वाले क्वेश्चन मैं कल ट्राई करूंगा इस दोनों टॉपिक को कवर करवा दूं आपको अपने इसी यूट्यूब चैनल पे। सो मेक श्योर आप उस क्लास को भी जरूर देखें। कल मैं कोशिश करूंगा कि उसको दोपहर तक या शाम तक अपलोड कर दूं लेक्चर को बना करके। इंडियन लॉजिक पे क्वेश्चन बन रहे हैं। इंडियन लॉजिक के अंदर एक तो प्रमाणाज आपको अच्छे से कर लेने हैं और इसके अलावा आपको न्याय फिलोसफी पढ़ लेनी है। न्याय फिलोसफी पे भी आपका इस बार बार क्वेश्चन बन रहे हैं, तो ये टॉपिक अच्छे से कर लो। एस डी एम डी जी पे क्वेश्चन बन रहा है। प्रोटोकॉल पूछे जा रहे हैं। प्रोटोकॉल के अंदर Kyoto protocol, specially Montreal protocol and I S A, that is international solar alliance. ये तीन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे इंपॉर्टेंट तो सारे ही हैं जो भी इसके अंदर अवेलेबल है, बट ये तीन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे बार बार क्वेश्चन बन रहे हैं, तो इन इन तीनों को अच्छे से आपको कवर कर लेना है।
अगेन गाइस पॉलिसीज एक एक ऐसा टॉपिक है जिसपे हर शिफ्ट में क्वेश्चन बना है, छः सात आठ तीनों दिन, और डबल डबल शिफ्ट में एग्जाम, मतलब हर शिफ्ट में एग्जाम बना है पॉलिसीज के ऊपर, कोई ऐसी शिफ्ट नहीं जिसपे क्वेश्चन ना पूछा गया हो। तो ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। और पॉलिसीज वाली जो क्लास है, क्लास नंबर 14 है इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज की, इसका लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप डायरेक्टली इस लिंक पे क्लिक करके पीडीएफ को जब ओपन करेंगे आप डायरेक्टली इस क्लास को देख पाएंगे। नंबर सीरीज भी एक ऐसा टॉपिक है जो कि बार बार रिपीट हो रहा है, अलग अलग तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नंबर सीरीज की मैंने टाइप्स बताई थी, कुछ ट्रिक्स बताई थी, तो ये पार्ट वन वाली क्लास देख लेना आप लोग, इस, इसका लिंक भी अवेलेबल है, तो इसको भी आप डायरेक्टली देख सकते हो लिंक पे क्लिक करके। कोडिंग डिकोडिंग की प्रैक्टिस कर लेना, कुछ पंद्रह बीस पचास पंद्रह बीस तीस क्वेश्चन तक कर लोगे ना, बीस तीस क्वेश्चन अगर आपने कर लिए तो कोडिंग डिकोडिंग को आप सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि ज़्यादा हार्ड लेवल की कोडिंग डिकोडिंग नहीं होती है यूजीसी नेट में, ईजी लेवल की होती है, आप उसको कर पाएंगे। तो कोडिंग डिकोडिंग में आपका वो हो गया कोडिंग डिकोडिंग। इसके अलावा जो आपकी अल्फाबेट सीरीज है वो भी आप इसके थ्रू कवर कर लेना, उससे रिलेटेड रिलेटेड क्वेश्चन भी जो है बन रहे हैं। टाइप्स ऑफ रिसर्च से क्वेश्चन बन रहे हैं, मेथड्स ऑफ रिसर्च से डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट क्वेश्चन बन रहे हैं, match of the following type. Sampling method से इस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं बार बार, तो सैम्पलिंग मेथड जो है काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और ये जो सैम्पलिंग मेथड है क्लास नंबर सेवन इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज, इसका लिंक ये रहा, आप डायरेक्टली इस पर क्लिक करके देख सकते हो। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ लिंक ताकि आप ये टॉपिक जो है कवर कर लें, और ये टॉपिक कवर करने जरूरी है, आपको इधर उधर नहीं जाना पड़ेगा, ना किसी बुक को खोलने की जरूरत है, ना किसी अदर जगह जाने की जरूरत है। सिंपली लिंक पे क्लिक करो, डायरेक्टली टॉपिक कवर हो जाएगा, आपका काम खत्म। तो मिनिमम टाइम में जो है आपका टॉपिक कवर हो जाएगा। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन मस्ट है, आएगा ही आएगा। और ये पंद्रह क्वेश्चन मैंने इसलिए लिखे हुए हैं बिकॉज पेपर वन के अंदर एक क्वेश्चन बनता है, जो कि पांच क्वेश्चन होते हैं एक क्वेश्चन के अंदर, और ऐसे ही पेपर टू के अंदर आपके दो क्वेश्चन बनेंगे, और दो क्वेश्चन का मतलब हो गया दो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का मतलब हो गया दस क्वेश्चन, मतलब यहाँ पर सॉरी हाँ फाइव फाइव कितने हो गए, पांच एक क्वेश्चन और पांच ये, पांच प्लस पांच कितने हो गए, दस क्वेश्चन हो गए। तो दस क्वेश्चन ये और यहाँ पर पांच क्वेश्चन पेपर वन में, टोटल पंद्रह क्वेश्चन हो गए आपके। तो मतलब आपको पंद्रह क्वेश्चन मिलेंगे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के। सोचो पंद्रह क्वेश्चन मल्टीप्लाई बाय टू, हर एक क्वेश्चन की वैल्यू दो नंबर की है, मतलब थर्टी मार्क्स। सोचो, सोच के देखो कि तीन सौ नंबर में से थर्टी मार्क्स मतलब अप्रॉक्स टेन परसेंट की वेटेज लेके बैठा हुआ है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप हल्के में लेते हो, आपको लगता है कि ठीक है कर लेंगे, क्वेश्चन तो ढूंढने हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आप एग्जाम में बैठते हो वहाँ का प्रेशर अलग होता है और फिर क्वेश्चन को सॉल्व करने में प्रॉब्लम आती है। तो इसलिए इस टॉपिक को प्रिपेयर करना और इसकी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। प्रैक्टिस करो, कुछ आठ दस क्वेश्चन लगा लो, प्रैक्टिस कर लोगे तो काफी सही रहेगा। और देखो मैंने आपको वीडियो बना के समझाया था कि कुछ टिप्स हैं, कुछ ट्रिक्स हैं सॉल्व करने की, स्ट्रेटेजी होती है कुछ सॉल्व करने की, क्वेश्चन को किस तरीके से आंसर उसके निकालने, तो स्पीड भी आएगी और एक्यूरेसी, मतलब आप सही क्वेश्चन कर पाएंगे। और मैं आपको, मैंने गाइस आपको गारंटी देके समझाया था कि आपको इससे इजी तरीके से कोई नहीं बताएगा। इतने यहाँ पर मैंने सिर्फ ट्रिक्स नहीं बताई, कंप्लीट एक क्वेश्चन को सॉल्व करके बताया हुआ है। मतलब एक क्वेश्चन के अंदर पांच क्वेश्चन होते हैं ना, उस पांच के पांच क्वेश्चन को सॉल्व करके बताया हुआ है कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए। तो यहाँ पर लिंक दिया हुआ है, आप इस क्लास को भी जरूर देखें। इससे आपके लगा लो थर्टी जो मार्क्स है वो कहीं ना कहीं प्रिपेयर होगी सिंगल टॉपिक से, एक सिंगल क्लास से।
एक क्लास देख लो और 30 मार्क्स की प्रिपरेशन तैयार। सोचो कितना, कितनी इंपॉर्टेंट क्लास है ये। तो इस क्लास को जरूर देखें, मेक श्योर, इससे टॉपिक आपका प्रिपेयर हो जाएगा। डीआई पे क्वेश्चन बन रहा है, टेबल बेस्ड बार बार क्वेश्चन बन रहे हैं और परसेंटेज वैल्यू वाले बन रहे हैं। मतलब एक टेबल गिवन होगी जिसके अंदर आपको परसेंटेज वाली वैल्यू गिवन होगी, 10% 20% इस तरीके से। तो इस तरह के जो क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस कर लो, देख लो कहीं क्वेश्चन अवेलेबल हो जाए ऑनलाइन या बुक में। आप बस क्वेश्चन मिलने चाहिए आपको, प्रैक्टिस करने से मतलब है, कहीं से भी क्वेश्चन मिले आपको प्रैक्टिस करनी है, that's it. Computer memory पे क्वेश्चन बन रहे हैं, कंप्यूटर मेमोरी में आपका रैम एंड रोम हो गया, एक तो ये आपको इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ना है, हर, हर एक एस्पेक्ट पढ़ लो इस टॉपिक का। और मेमोरी साइज पढ़ लो कि कौन सी मेमोरी कितने साइज की होती है, क्योंकि साइज से रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को बार बार मिल रहे हैं, तो ये आपको अच्छे से पढ़ लेना है, टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। Assertion and reason based question भी काफी इंपॉर्टेंट है। असर्शन रीजन की क्लास मैंने ऑलरेडी ले हुई, ली हुई है और यहाँ पर भी कुछ ट्रिक्स होती हैं। असर्शन रीजन पेपर वन में भी मिलेगा, पेपर टू में भी मिलेगा, तो इस टॉपिक को आप अच्छे से पढ़ के प्रिपेयर कर लो, डेफिनेटली इससे आपको एडवांटेज मिलेगा। इस क्लास का लिंक भी मैं डाल दूंगा यहीं पर नीचे की तरफ, तो आप इस क्लास को भी देख पाएंगे इस पीडीएफ को ओपन करने के बाद। इसके बाद एजुकेशन कमीशन भी गाइस बार बार क्वेश्चन बन रहे हैं। एजुकेशन कमीशन में आप देखेंगे हंटर कमीशन अठारह सौ बयासी में बना था, राधा कृष्ण कमीशन उन्नीस सौ अड़तालीस, कोठारी कमीशन उन्नीस सौ चौसठ। उसके बाद यहाँ पर कितने सारे एजुकेशन कमीशन, काफी सारे बने हैं, आठ दस कमीशन है, इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिए। इनके बारे, इनके अंदर भी जाके पढ़ना, ये नहीं कि सिर्फ नाम पढ़ लिया, नहीं, कोठारी कमीशन ओपन करो, देखो कि क्या रिकमेंडेशन थी इनकी, क्या इन्होंने बोला था, राधा कृष्ण कमीशन की क्या रिकमेंडेशन थी, इस तरह की जो चीजें आपको पढ़ना है। और राइट टू एजुकेशन, एक तो R T E, right to education भी पढ़ लेना आप लोग एक बार, एक ये भी एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एनईपी तो इंपॉर्टेंट है ही, उसको तो आप सभी ने पढ़ा होगा। मैं एनईपी की पीडीएफ भी आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, दोबारा से एक बार शेयर कर दूंगा, तो आप उस पीडीएफ को भी गो थ्रू कर लेना। छोटी सी पीडीएफ है, दो तीन पेजेस की है, ऐसा नहीं कि बहुत लंबी पीडीएफ दे दूं दो सौ पेजेस के तो कैसे पढ़ोगे, ऐसा नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें ही मैंने निकाली है, दो तीन पेजेस की पीडीएफ आपको मिल जाएगी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की, और I think Hindi में हिंदी में होगी तो आप उसको पढ़ लेना, क्योंकि फैक्ट आपको बस याद रखने हैं। फैक्ट याद रखोगे तो चाहे वो हिंदी में हो चाहे इंग्लिश में आप आंसर कर पाओगे। तो वो पीडीएफ भी मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, ठीक है। मुदलियार कमीशन उन्नीस सौ बावन में I think बना था, और इसके बाद आपका नेशनल एजुकेशन पॉलिसी उन्नीस सौ छियासी में आई थी, नॉलेज कमीशन दो हज़ार नौ में बना था। इनकी रिकमेंडेशन भी पढ़ लेना और इनके बारे में थोड़ा सा ब्रीफली आपको पता होना चाहिए। तो गाइज इनको पढ़ लेना है आपको। एंशिएंट यूनिवर्सिटी से रिलेटेड क्वेश्चन बन रहे हैं और इसकी पीडीएफ भी मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा। तो जितनी भी पीडीएफ है आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलने वाली है, आप मेक श्योर टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करें, आपको वहाँ पे सारी ये जो पीडीएफ है मिल जाएंगी। और एंशिएंट यूनिवर्सिटीज़ के साथ साथ जैसे मद्रास यूनिवर्सिटी हो गई, इसके अलावा कैलकाटा यूनिवर्सिटी हो गई, ठीक है, कुछ फेमस यूनिवर्सिटी हो गई, इस तरह की जो यूनिवर्सिटी से रिलेटेड भी क्वेश्चन बन रहे हैं गाइस, तो इनको भी थोड़ा सा ब्रीफली आप पढ़ लें जो भी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटीज रही हैं।
स्वतंत्रता से पहले, इंडिपेंडेंस से पहले और बाद में। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बन रहे हैं और match of the following type question भी बन रहे हैं। तो इन, इन टॉपिक्स को कवर करने के लिए, इन इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। वैसे मैच ऑफ द फॉलोइंग तो काफ़ी ईजी होते हैं, क्योंकि मैच ऑफ द फॉलोइंग में अगर आप एक भी मैच कर पाए तो उस केस में फिर आंसर को ऑप्ट करना उन चारों ऑप्शन में से ईजी हो जाता है। तो मैच ऑफ द फॉलोइंग चलो ठीक है, ये तो हो जाएगा, बट स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन के लिए आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने जरूरी है। तो फोकस करिए, अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करो। और देखो गाइज, हर एक बार, हर साल ऐसा होता है कि एनटीए कुछ दो चार क्वेश्चन ऐसे जरूर डालेगा जो कि आपको टेंशन देंगे, आपका दिमाग खराब करेंगे कि यार ये क्या दे दिया, ये तो मैं पहली बार देख रहा हूँ, ये तो मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं है। आपको ये वाली फीलिंग जरूर आएगी और एनटीए ऐसा हर बार करता है, इससे घबराने की जरूरत नहीं है। पहली चीज़ तो आप डिमोटिवेट मत होना, अपने अंदर नेगेटिविटी मत लाना कि यार दो चार क्वेश्चन नहीं बने इसका मतलब कि मैं पास नहीं होऊंगा या मैं कर नहीं सकता। डेफिनेटली आप कर सकते हो, आपको हंड्रेड परसेंट स्कोर भी नहीं करना, you need to just cross your cut off, आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी कट ऑफ क्रॉस करनी है। तो ये जो दो चार क्वेश्चन आपको नए तरीके नए तरीके से दिखेंगे, इसके लिए आप तुक्का ट्रिक सीख लो। अगर तुक्का लगाओगे, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग तो होती नहीं है, तो तुक्का सीख लोगे तो इससे भी आपके दो चार क्वेश्चन सही होने के चांस रहेंगे। आपने मेहनत कर ली, पढ़ाई कर ली, तो आप कोई बात नहीं, अच्छी बात है मेहनत कर ली, बट आपको तुक्का ट्रिक भी सीखनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम एक जंग एक तरीके से वॉर है, अब यहाँ पर साम दाम दंड में सब कुछ अपना लो। तो जो पढ़ ली उससे भी मार्क्स लेकर के आओ, कुछ तुक्का से भी मार्क्स लेकर के आओ, तो एग्जाम क्रैक हो जाएगा। तो वैसे जो तुक्का वाली वीडियो है इसको जरूर देखें आप। ऐसे तो आप सर्च कर सकते हो UGC NET MENTOR आगे लिख देना तुक्का, यूट्यूब पर सर्च करोगे तो ये वाली वीडियो आ जाएगी। अदरवाइज इसका लिंक भी मैं यहाँ पे आप प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप डायरेक्टली जो है इसी वीडियो को देख पाएँ। आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं। और इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज जो हमारी है इसका लिंक भी मैं यहीं पे दे रहा हूँ, आप इस सीरीज को ओपन करके क्विक रिवीजन कर सकते हो। पेपर वन के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनकी आपकी क्विक रिवीजन हो जाएगी। सो मेक श्योर आप इस सीरीज को जरूर फॉलो करें। और अगर जून 2024 की आप तैयारी कर रहे हो तो आपको हम paper one commerce management and pol science की तैयारी करवा रहे हैं। UGC NET exam को फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करने का बस यही तरीका है कि आप एग्जाम टारगेटेड स्टडी करो, जिस तरीके से एनटीए क्वेश्चन पूछता है उसी तरीके से आप स्टडी करो, तो एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक हो जाएगा। Complete video lectures English medium Hindi medium दोनों में मिलेंगे आपको, और हंड्रेड मॉक टेस्ट मिलेंगे आपको प्रैक्टिस करने के लिए। अगर आप अभी इनरोल करते हो तो आपको सभी कोर्सेज के अंदर हंड्रेड मॉक टेस्ट फ्री मिलेंगे और पीडीएफ नोट्स भी आप, आपको दिए जाएंगे जिसको आप डाउनलोड कर सकते हो, मल्टीपल टाइम रिवीजन कर सकते हो। कैसे इस कोर्स को ज्वाइन करना है, सिंपली आपको UGC NET MENTOR जो हमारी वेबसाइट है इस पर आना है और यहीं पे कोर्सेज वाले सेक्शन में जब आप आएंगे यहीं पे आपको सभी सारे के सारे के सारे कोर्सेज विजिबल हो जाएंगे। और जो हमारी एंड्रॉइड ऐप है वो भी अंडर मेंटेनेंस है, तो जो अंडर मेंटेनेंस ऐप है वो भी एक हफ्ते में अवेलेबल हो जाएगी, वन वीक के अंदर, तो आप उसको भी इंस्टॉल कर पाएंगे तब। अभी फिलहाल iOS वाली जो ऐप है वो अवेलेबल है, उसका link description box and comment box में दिया हुआ है। और इसके अलावा गाइस ये जो पेपर वन और कॉमर्स मैनेजमेंट पोल साइंस के जो कोर्सेज हैं वो सारे के सारे कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल है, तो आप इनको यहाँ पर आकर के स्क्रॉल कर सकते हो और इनको और जो है इनको गो थ्रू कर सकते हो। तो जून 2024 के लिए आपको मिनिमम तीन महीने या छः महीने वाला कोर्स ज्वाइन करना चाहिए। वन मंथ वाला कोर्स ज्वाइन मत करना, वो रिकमेंडेड नहीं है, बिकॉज वो बिल्कुल ही एंड टाइम पे दिसंबर 2023 के लिए बनाया गया था और ये वाला जो कोर्स है वो मोस्ट प्रोबेबली हटा दिया जाएगा। अभी थ्री और सिक्स मंथ कोर्सेज रिकमेंडेड है, आप उन्हीं को इनरोल करें, डेफिनेटली उससे जो तैयारी आपकी जून 2024 की अच्छे से हो जाएगी।
सो गाइज इस वीडियो में इतना ही। गाइज मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching UGC NET Mentor. Thank you so much.